बलरामपुर जिले के अनेच 3.43 से महस 5 किलोमेटर के दूरी परस्थत चंद्रनगर की मुख्य मार कुगवा आजादे के चोतर साल बीच जाने के बाद भी समोचित आवगमन के लिए डामरी करिन सडख नसीब नहीं हुई है सडख कच्ची होने के वज़र से ग्रामपुर जिले के जनपत पंचायत रामचंद्रपूर के ग्रामपंचायत चंद्रनगर की मुख्य सडख का है यहां ग्रामपंचायत पहुचने के लिए कच्ची सडख है जो दो ग्रामपंचायतों को जोड़ती है लेकिन इसके करें सड़क सचीव सरपंच की कवाने का जरिया बन किया है यहां मुल्वत योजना किता है जो पैसा आता है उससे सरपंच सचीव हर वर्ष एक दो ट्राली मिटी मोरम गिराकर शास्की राशी का बंदरबाट कर लेते हैं और लोगों को इसी तरह से परिशाने का साबना करना पड़ता है इस मामले में जनपत सीओ इंदरा मिश्रा ने संख्यान लेते हुए जाज कराने के बाद कही है और उन्हें कहा कि इस पर जाज करवाने के बाद अद्काल सचेव योपर कारवाई की जाएगी इसकी जाज करा कर ही इसके बारे में कुछ कह पाऊंगी जाज कराने पर अगर अनिमित तब आई जाती है तो कारवाई की जाएगी सची के बुद्ट एक और है रोट की समस्या यह है कि राष्टिय मार्क 343 से महज 2 किलोमीटर की दूरी पे चंदरनगर गाउं जो रोट की इतनी बतर हालत हुई है जिस पे महिल बहुत दिकत प्रेशानी के बाद है अगर किसी बेकती को कुछ तक लीफ रात में हो जाए तो महज 2-3 किलोमीट और की होस्पिटल जाने तक में वो दम तोड़ दे सबसे पहले यहां पर बीज़पी के सरकार थी उस समय राम विचार नेताम जी ने वादा किया था कि हमारी सरकार बनेगी हम इस छेत्रे के विधायक बनेंगे तो इस मार्क की हम डमरी करण करेंगे इसके कांग्रेस की सरकार बनी 15 साल के बाद जो गिरी गराम किरवासिला के रहने वाले थे और उनके गिरी गराम से जोड़ने वाली चंदरनगर, नहरू नगर, नगरा, भॉरमाल जोडती थी उमार ऐसी हालत हुई है पर रारंण सारे है गराम चंदरनगर से हुमा है, जादी 75 यह बीत गया अभीतक रोड का वही हाल है, जाते जाते पूरे गंदा हो जाते, पूरा वाइट राताय का पूरा जाते है, इतना इस्तिति बुरू हाल है पूरा गड़ा लगता है कि पूरा तलाब है ओव मत के यह जो फैक्टरी होता है धूल के मारे पूरा बरबाद हो जाता है बड़े-बड़े वादे करते हैं अपने हिसाब से लेकिन वह जीतने के बाद यहां आते ही नहीं है यह क्या बूलना उन लोक को राम विचार रहे है 15 साल पहले 25 साल पहले रहें विधायक यहां से वो कुछ ने किये जो वही इस्तिति है ना फिर विधायक ब्रसपत सिंग बने दस साल उनका रहा सरम दस साल में मुश्किल से दो बारा हैं और दोनों बारा आने के बाद वह अप अबिधायक जी बोल रहे थे हैं